My dear students, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं एक बार फिर से आप सभी लोगों का Dr. S Chandra online classes for education में स्वागत करता हूं। आप सभी का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, आपका जो पेपर है जिसका कोड है EDUBED – 107, जिसका नाम है Assessment of Teaching and Learning या शिक्षण एवं अधिगम का आकलन, उसमें जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उससे उसका हम सभी लोग अभ्यास कर रहे हैं। और पिछली कक्षाओं में, पिछले वीडियोज में हम सभी लोगों ने 60 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास कर लिया है। उसी सीरीज में, उसी श्रृंखला में आज की इस क्लास में, इस वीडियो में हम सभी लोग अन्य 20 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास करेंगे। क्लास को आगे बढ़ाते हैं, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज हम सभी लोग 20 very important multiple choice questions related with your EDUBED – 107 paper, that is name is Assessment of Teaching and Learning, जिसका नाम है Assessment of Teaching and Learning या शिक्षण एवं अधिगम का आकलन, उससे संबंधित 20 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास करेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 61, प्रश्न संख्या एक, इकसठ, सिक्स, सिक्सटी वन। क्वेश्चन है, ऐसे चर जिनके लिए किन्हीं भी दो प्राप्तांकों के बीच के प्राप्तांक, बीच के प्रत्येक मान को ज्ञात किया जा सके वे कहलाते हैं। Variables for which every value between any two scores can be found are called, and your options are A qualitative variables या गुणात्मक चर, B quantitative variable या मात्रात्मक चर, C continuous variable या सतत चर, and D discrete variable या असतत चर। डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चंस क्या है, प्रश्न क्या है? क्वेश्चन है कि ऐसे चर जिनके लिए किन्हीं भी दो प्राप्तांकों के बीच के प्रत्येक मान को ज्ञात किया जा सके। Variables for which every value और each value between any two scores can be found, they are called. उन्हें हम क्या कहते हैं? They are not called qualitative, not quantitative, not discrete, they are called continuous variable. तो यहाँ पे C option is the right option. सतत चर ऐसे चर होते हैं जिनके लिए किन्हीं भी दो प्राप्तांकों के बीच के प्रत्येक मान को ज्ञात किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62, प्रश्न संख्या 62। प्रश्न है, कौन सा संज्ञानात्मक पक्ष का उदाहरण नहीं है? Which one is not an example of cognitive aspect? And your options are A application, B responding, C analysis and D synthesis. Dear students, आपने ब्लूम्स टेक्सोनॉमी पढ़ी होगी और ब्लूम्स टेक्सोनॉमी में जो कॉग्निटिव एस्पेक्ट है उसमें क्या है, सबसे नीचे क्या होता है, नॉलेज, फिर अंडरस्टैंडिंग, फिर एप्लीकेशन, फिर एनालिसिस, सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन। तो एनालिसिस है, सिंथेसिस है, एप्लीकेशन है, यहाँ पे जो रिस्पॉन्डिंग है, रिस्पॉन्डिंग जो है वो कॉग्निटिव एस्पेक्ट का नहीं है। So here the B option is right option. यहाँ पे बी ऑप्शन जो है अनुक्रिया, वो सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 63, प्रश्न संख्या 63, प्रश्न है अधिक शुद्ध विश्वसनीयता गुणांक या गुणांक प्राप्त होता है। The more accurate reliability factors is obtained by, and your options are A by split half method और बाय हॉट्स मेथड्स और बाय टेस्ट रिटेस्ट मेथड और बाय रेशनल इक्विवेलेंस मेथड। अर्धविच्छेदित विधि के द्वारा, होएट विधि के द्वारा, पुनर्परीक्षण विधि से या तार्किक तुल्यता विधि से। तो डियर स्टूडेंट्स, जो अधिक शुद्ध विश्वसनीयता गुणांक प्राप्त होता है या मोर एक्यूरेट रिलायबिलिटी फैक्टर्स प्राप्त होते हैं सभी विधियों में, उन सभी विधियों में अर्धविच्छेद, पुनर्वीक्षण और तार्किक, इन सभी की तुलना में जो होएट विधि है या द होएट्स मेथड है, इसमें सबसे अधिक शुद्ध, शुद्ध विश्वसनीयता गुणांक प्राप्त होते हैं। So here the B option is the right option, Hoyt विधि या Hoyt's method, by Hoyt's method. Next question, question number 64, प्रश्न संख्या 64, प्रश्न है हु सेड that, किसने कहा कि या किसने कहा था कि मापन को किसी व्यक्ति या वस्तु में निहित किसी विशेषता की मात्रा का आंकिक वर्णन प्राप्त करने की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। Measurement has been defined as the process of obtaining a numerical description of the extent to which a person or thing possesses some characteristics. And your options are A. Helmstetter, B. Guilford, C. S. S. Stevens and D. Lindeman. तो डियर स्टूडेंट्स, जो परिभाषा है वो परिभाषा किसने दी है? परिभाषा है कि मापन को किसी व्यक्ति या वस्तु में निहित किसी विशेषता की मात्रा का आंकिक वर्णन प्राप्त करने की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है या किया जाता है। Measurement has been defined as the process of obtaining a numerical description of the extent to which a person or thing possesses some characteristics. तो जो आपके ऑप्शन हैं इसमें से सही कौन सा ऑप्शन है? गिलफोर्ड नहीं, लिंडमैन नहीं, स्टीवेंस नहीं, बल्कि हेल्मस्टेटर की ये परिभाषा है। So here the A option is the right option. Next question, question number 65, प्रश्न संख्या 65, प्रश्न है निम्न में से कौन टी परीक्षण की मान्यता नहीं है? Which of the following is not an assumption of T test. Dear students, stats में आप टी टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे या पढ़े होंगे तो उसी से रिलेटेड प्रश्न है कि जो टी टेस्ट होता है, टी परीक्षण होता है, उसमें कौन सा एजम्पशन है, कौन सा मान्यता नहीं। और आपके ऑप्शन हैं ए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन या सामान्य वितरण, बी रैंडम सैंपलिंग या रैंडम प्रतिचयन, सी डिसकंटिन्यूटी या असतता और बी, डी है समप्रसरणता या इक्वल वेरिएंस। तो डियर स्टूडेंट्स, टी टेस्ट या टी परीक्षण हम तभी लगाते हैं जब हमारा जो पॉपुलेशन होता है, जो सिंपल होता है, उसमें माना जाता है या उस एजम्पशंस को फुलफिल करते हैं। और कौन-कौन से एजम्पशंस हैं? पहला यह है कि पॉपुलेशन क्या होना चाहिए, नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए, उनका सामान वितरण होना चाहिए। दूसरा जो सैंपलिंग हो वो रैंडम सैंपलिंग होनी चाहिए। तीसरा जो वेरिएंस हो लगभग लगभग इक्वल हो या संप्रसरणता होनी चाहिए। तो इस तरह से तीनों ऑप्शन जो एजम्पशंस हो वो होने चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो सी है डिसकंटिन्यूटी, एक ऐसा कोई भी एजम्पशंस टी टेस्ट के लिए नहीं है। So here the C option is the right option, discontinuity या असततता। इसको छोड़ करके बाकी के बाकी जो है वो टी टेस्ट के लिए एजम्पशंस है, मान्यता है, वो फुलफिल होनी चाहिए। Random distribution, random, uh, normal distribution, random sampling and equal variance, सामान्य वितरण, रैंडम प्रतिचयन और संप्रसरणता होनी चाहिए, तभी टी टेस्ट हम लगा सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 66, प्रश्न संख्या 66। प्रश्न है विश्वसनीयता गुणक या विश्वसनीयता गुणांक का अर्थ होता है reliability coefficient means, and your options are A आंतरिक सहसंबंध गुणक या इंटरनल कोरिलेशन कोफिशिएंट, बी परीक्षण का स्वयं से सहसंबंध गुणक या self correlation coefficient, C criterion correlation coefficient या मानदंड से सहसंबंध गुणक, और D all of the above या उपर्युक्त सभी। तो डियर स्टूडेंट्स, जो विश्वसनीयता गुणक होता है उसका क्या मीनिंग होता है, क्या अर्थ होता है रिलायबिलिटी कोफिशिएंट मींस, तो आंतरिक सहसंबंध नहीं, मानदंड नहीं, बल्कि परीक्षण का स्वयं से सहसंबंध गुणक या सेल्फ कोरिलेशन कोफिशिएंट डिनोट करता है विश्वसनीयता गुणक। अर्थात विश्वसनीयता गुणक का अर्थ होता है परीक्षण का स्वयं से सहसंबंध गुणक से, और reliability coefficient means self correlation coefficient. So here the B option is the right option. Next question, question number 67, प्रश्न संख्या 67। प्रश्न है वैधता गुणांक से बोध होता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। What is meant by the validity coefficient, and your options are A personal error, B variable errors, C constant errors या डी इंटरप्रेटेटिव एरर्स। ए है व्यक्तिगत त्रुटि का, बी है चर त्रुटि का, सी है स्थिर त्रुटि का या डी है व्याख्यात्मक त्रुटि का। तो डियर स्टूडेंट्स, वैधता गुणांक या वैलिडिटी कोफिशिएंट किससे रिलेटेड है, या what is meant by the validity coefficient, वैधता गुणांक से किसका बोध होता है? तो पर्सनल एरर नहीं, वेरिएबल नहीं, इंटरप्रेटिव नहीं, बल्कि क्या है, कांस्टेंट एरर या स्थिर त्रुटि का बोध होता है वैधता गुणांक से। So here the C option is the right option. Next question, question number 68, प्रश्न संख्या 68। प्रश्न है धर्म के आधार पर हिंदू, मुस्लिम, सिख तथा ईसाई जैसे वर्गों में विभाजित करना उदाहरण है, एग्जाम्पल है। On the basis of religion to be divided into classes like Hindu, Muslim, Sikh and Christians are example of, and your options are A Qualitative variable, B quantitative variable, C both qualitative and quantitative variable and D none of the above. अर्थात ए है गुणात्मक चर का उदाहरण है, बी मात्रात्मक चर का उदाहरण है, सी गुणात्मक व मात्रात्मक चर दोनों का उदाहरण है और डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि हम धर्म के आधार पर या रिलीजन के आधार पर कुछ कैटेगरी बनाते हैं, कुछ क्लासेस बनाते हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी आदि, तो यह जो एग्जाम्पल होगा वो किसका होगा? वह मात्रात्मक चर नहीं, बोथ नहीं, बल्कि वह गुणात्मक चर का उदाहरण होता है, एग्जाम्पल होता है। ऐसे चर जो कहलाएंगे वे क्वालिटेटिव वेरिएबल्स होते हैं। So here the A option is the right option, qualitative variables या गुणात्मक चर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 69, प्रश्न संख्या 69, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न है, विश्वसनीयता ज्ञात करने की चरिता विश्लेषण विधि को दिया है। मीन्स चरिता विश्लेषण विधि को किसने दिया है? Analysis variance method to determine the reliability is given by whom? And your options are A Anastasi, B Hoyt, C Kuder and D Lindeman. तो विश्वसनीयता ज्ञात करने की जो चरिता विश्लेषण विधि है, जिसको हम एनालिसिस वेरिएंस मेथड कहते हैं, वो किसने दिया है? तो एनास्टेसी ने नहीं दिया, कूडर नहीं, लिंडमैन नहीं, बल्कि that's method is given by Hoyts. तो यहाँ पे B option is the right option. Hoyts ने चरिता चरिता विश्लेषण विधि दी है विश्वसनीयता ज्ञात करने की, या analysis variance method for determining the reliability is given by Hoyts. And your next question, question number 70, प्रश्न संख्या 70। प्रश्न है, एक मार्गी प्रसरण विश्लेषण में एफ अनुपात का मान होता है। The value of F ratio in one way analysis of variance is. Dear student, stats में एक एफ रेशियो होता है या एफ अनुपात होता है, और वहां से एक प्रश्न है कि एक मार्गी प्रसरण विश्लेषण में या वन वे एनोवा में एफ रेशियो का मान होता है। The value of F ratio in one way ANOVA analysis of variance is, and your options are A always negative, will always be negative या सदैव ही ऋणात्मक होगा, B will always be positive या सदैव ही धनात्मक होगा, C we always be will be always zero या सदैव ही जीरो होगा, शून्य होगा, और डी है can be any of the above या उपरोक्त में से कोई भी हो सकता है। तो एक मार्गी प्रसरण विश्लेषण में जो एफ अनुपात होता है, एफ रेशियो होता है, one way analysis of variance में वह सदैव ऋणात्मक नहीं, शून्य नहीं होता, बल्कि सदैव क्या होता है, धनात्मक होगा, will always be positive. So here the B option is the right option. Now the next question, question number 71, प्रश्न संख्या 71। प्रश्न है, कूडर रिचार्डसन विधि से प्राप्त विश्वसनीयता गुणांक को कहते हैं। The reliability coefficient obtained by the Kuder Richardson method is called, and your options are A coefficient of homogeneity, B coefficient of internal consistency, C both of the above, D none of the above. Dear students, Kuder Richardson विधि से प्राप्त विश्वसनीयता गुणांक को क्या कहा जाता है? सजातीयता गुणांक, आंतरिक संगत गुणांक, उपयुक्त दोनों या उपयुक्त दोनों में से कोई नहीं। तो कूडर रिचर्डसन विधि से जो विश्वसनीयता गुणांक प्राप्त होता है, जो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट मिलती है, उसको सजातीयता गुणांक या कोफिशिएंट ऑफ होमोजेनिटी कहते हैं और उसको आंतरिक संगत गुणांक या कोफिशिएंट ऑफ इंटरनल कंसिस्टेंसी भी कहा जाता है। So here the C option is the right option, both of the above या उपर्युक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 72, प्रश्न संख्या 72। प्रश्न है विश्वसनीयता गुणांक को प्रभावित करते हैं, reliability coefficients are affected by, and your options are A परीक्षण की गत्यात्मकता और टेस्ट डायनामिसिटी, बी विश्वसनीयता विधि का उपयोग या use of reliability method, C परीक्षण में प्रश्नों की संख्या या numbers of questions in the text test, and D all of the above या उपर्युक्त सभी। तो डियर स्टूडेंट्स, विश्वसनीयता गुणांक को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, कौन-कौन से कारक हैं, तो उसमें टेस्ट डायनामिसिटी या परीक्षण की गत्यात्मकता होती है, विश्वसनीयता विधि का उपयोग मीन्स किस विधि के द्वारा, किस मेथड के द्वारा आप रिलायबिलिटी की गणना कर रहे हैं वो भी होता है, और परीक्षण में जो प्रश्नों की संख्या, number of questions in the test, ये सभी जो है विश्वसनीयता गुणांक के मान को प्रभावित करते हैं। So here the D option is the right option, all of the above या उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 73, प्रश्न संख्या 73। प्रश्न है what are the characteristics of good norms या अच्छे मानक की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। And your options are A comparability, B representativeness, C relevancy and recency, and D all of the above. A है तुलनीयता, बी है प्रतिनिधित्वता, सी है सार्थकता और नवीनता, एंड डी उपर्युक्त सभी। एक अच्छे मानक की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, what are the characteristics of a good norms, उसमें तुलनीयता या कंपेरेबिलिटी है, प्रतिनिधित्वता या रिप्रेजेंटेटिवनेस भी है, और सार्थकता और नवीनता दैट इज रेलेवेंसी और रिसेंसी भी है। So here the D option is the right option, उपर्युक्त सभी और all of the above. Next question, question number 74, प्रश्न संख्या 74। प्रश्न है non parametric stats are called और non parametric statistics are called, अप्राचलिक सांख्यिकी को कहा जाता है। And your options are A non distributed statistics, B formula, formula less statistics, C uncountable statistics and D signal less statistics. अर्थात ए है वितरण रहित सांख्यिकी, बी है सूत्र रहित सांख्यिकी, सी है गणना रहित सांख्यिकी या डी है संकेत रहित सांख्यिकी। तो अप्राचलिक, अप्राचलिक सांख्यिकी जो होता है, जिसको हम लोग नॉन पैरामीट्रिक स्टैट्स कहते हैं, उस, उसे और क्या कहा जाता है? अप्राचलिक सांख्यिकी को सूत्र रहित नहीं, गणना नहीं, संकेत नहीं, बल्कि वितरण रहित सांख्यिकी या नॉन डिस्ट्रीब्यूटिव स्टैट्स या नॉन डिस्ट्रीब्यूटिव स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है। So here the A option is the right option. Next question, question number 75, प्रश्न संख्या 75। प्रश्न है लिंग के आधार पर छात्रों को पुरुष तथा महिला दो समूहों में बांटना किस प्रकार का मापन है? On the basis of gender what is the type of measurement to divide the students into two groups, male and female?
तो डियर स्टूडेंट्स, लिंग के आधार पे या जेंडर के आधार पे किसी भी समूह को मेल एंड फीमेल या पुरुष और महिला के आधार, महिला के आधार पर दो समूहों में डिवाइड करना वो किस प्रकार का मापन होगा। And your options are A qualitative measurement या गुणात्मक मापन, बी क्वांटिटेटिव मेजरमेंट या मात्रात्मक मापन, C both qualitative and quantitative that is गुणात्मक और मात्रात्मक मापन दोनों, and D none of the above. तो लिंग के आधार पर या जेंडर के आधार पर किसी भी समूह को दो समूहों में मेल और फीमेल या पुरुष और महिला में बांटना जो, बांटने का जो कार्य है वो एक प्रकार का क्वालिटेटिव मेजरमेंट या गुणात्मक मापन का कार्य होता है। So here the A option is the right option. Qualitative measurement या गुणात्मक मापन का यह एक एग्जाम्पल है, उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76, प्रश्न संख्या 76। प्रश्न है प्राप्तांकों का मुख्य घटक, प्राप्तांकों का मुख्य घटक मानते हैं। मेन कंपोनेंट और main components of the score is और are. Main component of the score is और main components of the score are. And your options are A to factor involve, B to the error factor, C to specific factor और D all of the above. सम्मिलित कारक को ए, बी त्रुटि कारक को, सी विशिष्ट कारक को या डी उपर्युक्त सभी को। तो प्राप्तांकों के जो मुख्य घटक होते हैं उसमें जो सम्मिलित कारक होते हैं वो भी होते हैं, त्रुटि कारक भी होते हैं और विशिष्ट कारक भी होते हैं। So here the D option is the right option. सम्मिलित कारक, त्रुटि कारक और विशिष्ट कारक सभी जो है प्राप्तांकों के मुख्य घटक होते हैं। So here the D option is the right option. Next question, question number 77, प्रश्न संख्या 77। प्रश्न है विश्वसनीयता गुणांक ज्ञात करने की के आर विधि संबंधित है। K R method of calculating reliability coefficient is related with, and your options are A test retest method, B split half method, C rational equivalence method और D all of the above. A है परीक्षण पुनर्परीक्षण विधि, बी है अर्धविच्छेदन विधि या अर्धविच्छेद विधि, सी है तार्किक समतुल्यता विधि एंड डी है उपयुक्त सभी। तो डियर स्टूडेंट्स, विश्वसनीयता या रिलायबिलिटी गुणांक को ज्ञात करने की या विश्वसनीयता गुणांक को ज्ञात करने की जो के आर विधि है, रिलायबिलिटी कोफिशिएंट को जो कैलकुलेट करने की के आर मेथड है वो किस विधि से संबंधित है? तो टेस्ट रिटेस्ट से नहीं संबंधित है, स्प्लिट हाफ से नहीं संबंधित है, बल्कि that is related with rational equivalence method या तार्किक समतुल्यता विधि का जब हम प्रयोग करते हैं तब हम के आर मेथड के द्वारा रिलायबिलिटी कोफिशिएंट की गणना करते हैं। So here the C option is the right option, तार्किक समतुल्यता विधि और rational equivalence method. Next question, question number 78, प्रश्न संख्या 78। प्रश्न है अंतराल मापने की मुख्य विशेषता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेन फीचर और characteristics of interval scale is, अंतराल मापने की मुख्य विशेषता है। And your options are A equal interval या समान अंतराल, बी अनसर्टेन इंटरवल या अनिश्चित अंतराल, बी इंटरवल लेस या अंतराल रहित होना, and D none of the above या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो डियर स्टूडेंट्स, मेन फीचर और characteristics of interval scale is, या अंतराल मापने की जो मुख्य विशेषता है दैट इज इक्वल इंटरवल या समान अंतराल का होना। तो इस तरह से यहाँ पे A option is the right option. जो अंतराल मापनी होती है उसमें जो स्कोर्स होते हैं, जो प्राप्तांक होते हैं, उन सभी में जो इंटरवल होता है, अंतराल होता है, जो गैप होता है वो इक्वल होता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 79, प्रश्न संख्या उन्यासी, प्रश्न है संपूर्ण समष्टि से प्राप्त मध्यमान और मानक विचलन को कहते हैं। The mean and standard deviation obtained from the whole population is called in. बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। And your options are A statistics, B significant, C parameters and D degree of freedom. A प्रतिदर्शज, बी सार्थक, सी प्राचल एंड डी मुक्तांश। तो डियर स्टूडेंट्स, संपूर्ण समष्टि से प्राप्त मध्यमान और मानक विचलन को प्रतिदर्शज नहीं कहा जाता, सिग्निफिकेंट या सार्थक नहीं कहते और डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं कहते, बल्कि that is known as parameters या प्राचल कहा जाता है। So here the C option is the right option, parameters और प्राचल। Now the next question, question number 80, प्रश्न संख्या 80। प्रश्न है केवल महिलाओं अथवा केवल पुरुषों वाले समूह के लिए लिंग भेद है। फॉर ओनली वीमेन और for only men group the gender difference is, and your options are चर राशि और वेरिएबल है, अचर या स्थिर राशि या कांस्टेंट है, चर और अचर राशि दोनों है, बोथ कांस्टेंट एंड वेरिएबल है, एंड डी अनिश्चित या अनसर्टेन है। अर्थात ऐसे समूह जहां पे सिर्फ महिलाएं हों या ऐसा समूह जिसमें सिर्फ और सिर्फ पुरुष हो, मेल हो या फीमेल हो, तो ऐसे समूह के लिए विद इन द ग्रुप, ऐसे समूह के लिए जो जेंडर डिफरेंस होता है वो क्या होगा, वह वेरिएबल होगा या कांस्टेंट होगा। तो जब जहां पे सा-, उस समूह में पूरी की पूरी महिलाएं हैं, वीमेन्स हैं, या पूरी के पूरे मेल हैं, मेल हैं या फिर पुरुष हैं, तो ऐसे समूह के लिए जो जेंडर होता है वो चर राशि नहीं होता है, बल्कि वो क्या होता है, वो कांस्टेंट राशि होता है या फिर स्थिर राशि या अचर राशि होती है। So here the B option is the right option. तो डियर स्टूडेंट्स, इस तरह से हम सभी लोगों ने आज की इस क्लास में, इस वीडियो में जो आपका पेपर है EDUBED – 107 शिक्षण एवं अधिगम का आकलन और Assessment of Teaching and Learning, उससे संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास किया है। और अगली क्लास में, अगली कक्षा में अन्य 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ हम जल्दी मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Dear students, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने मित्रों में, सहपाठियों में, फ्रेंड सर्किल में शेयर कीजिए, जिससे कि वे भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और साथ ही साथ इस वीडियो पे आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स के द्वारा यदि आपका कोई बहुमूल्य सुझाव है या कोई प्रश्न है या कोई समस्या है तो आप हमसे शेयर कीजिए। हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ जो भी आपके बहुमूल्य सुझाव होंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। तो please like, share and comment on the video, also subscribe the channel. आप सभी प्रिय विद्यार्थियों में से जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप अपने कोर्स से रिलेटेड सभी एजुकेशनल वीडियोस को आसानी से प्लेलिस्ट में जाकर के सर्च कर पाएँ, देख पाएँ, ढूंढ पाएँ। इसके लिए जरूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ जहां पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में एक बेल का आइकन हो, उसको प्रेस कीजिए। उसको प्रेस करने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उन ऑप्शंस में से आप ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। उससे यह होगा कि आपके कोर्स रिलेटेड जितने भी नए एजुकेशनल वीडियोस आएंगी उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो प्रिय विद्यार्थियों, please like, share and comment on the video, also subscribe the channel and press the bell icon all. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगली क्लास में, अगली वीडियो में अन्य 20 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ हम जल्दी मिलेंगे, शीघ्र ही मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।